दोस्तों, अगर आपने ब्लॉगर पर अपनी वेबसाइट बना रखी है या वर्डप्रेस पर अपनी वेबसाइट बना रखी है तो आप उस पर टेम्पलेट भी कोई ना कोई यूज करते होंगे और जिस पर आप अपने आर्टिकल पोस्ट करते होंगे। साथ ही आप देखते होंगे जो आपने टेम्पलेट यूज की है तो आप नीचे की तरफ देखते हैं, वहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है जहाँ पर पावर वाइड वगैरह जो आपने टेम्पलेट यूज की है उसका नाम मिलता है। लेकिन आप चाहते हैं वहाँ पर जो नाम आ रहा है उसकी जगह आपका नाम आना चाहिए और आप उसे कैसे रीनेम कर सकते हैं, कैसे पावर वाइड की जगह अपना नाम दे सकते हैं, या आपको पावर वाइड लिखा मिलता है या डिस्ट्रीब्यूट बाय मिलता है तो उस जगह आप अपना नाम कैसे दे सकते हैं उसे edit करके रीनेम करके। और साथ ही अगर आप नहीं चाहते हैं उसे बिल्कुल remove करना चाहते हैं तो आप उसे कैसे कर पाएंगे। तो ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा। और साथ ही आप कैसे पावर वाइड की जगह अपना नाम देकर उस वेबसाइट पर आपका अपना नाम आएगा तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। और साथ ही आप अपनी जो वेबसाइट पर आर्टिकल देते हैं, लोग वहाँ विजिट करेंगे तो देखेंगे, उन्हें पता चलेगा ये वेबसाइट कौन है और किसके नाम से है, तो वो भी उन्हें पता चल जाता है। साथ ही आप यहाँ पर आप जो नाम change करेंगे तो उसे change कैसे कर सकते हैं, इसके लिए मैं आपको कम से कम दो या तीन मेथड बताऊंगा जिससे आप उसे change भी कर सकते हैं और आप उसे परमानेंटली remove करना चाहते हैं तो वो भी कर पाएंगे। तो इस वीडियो में सब आपको डिटेल से बताने वाला हूं, तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। Sumendra Mourya, अगर आप हमारे चैनल पर नए आए तो सबसे पहले हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को Subscribe कर लीजिए, नीचे लाल कलर का बटन दे रखा है, और कोई दिक्कत आती है तो कमेंट करके बता सकते हैं। मैं दोस्तों इसी तरह की Videos लेकर आता रहता हूं जो कंप्यूटर रिलेटिव होती हैं, टैक्स से रिलेटिव होती हैं, मोबाइल से रिलेटिव होती हैं। तो चलिए फ्रेंड, हम यहाँ पर वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको क्या करना होगा, जैसे कि आपको यहाँ पर मेरी वेबसाइट दिख रही है तो नीचे footer में आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर जो यहाँ पर टाइटल दिया है पावर वाइड और डिस्ट्रीब्यूट बाय, तो यहाँ पर इस नाम को आप कैसे change कर सकते हो, यहाँ पर आप अपने अनुसार कैसे डाटा को सेट कर सकते हैं। तो चलिए इसके लिए आपको सबसे पहले अपने होम पेज पर ब्लॉगर के चले जाना है। तो यहाँ पर मैं ब्लॉगर पे बता रहा हूँ आपको, और उसके लिए आपको यहाँ पर इसे change कैसे करेंगे तो उसके लिए आपको सबसे पहले यहाँ पर एक थीम का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको उस ऑप्शन पर क्लिक करना है। जब आप थीम के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे, क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरह से यहाँ पर इंटरफेस खुल जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे, कस्टमाइज और edit एच टी एम एल। तो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से edit एच टी एम एल के जरिए, तो आप कैसे edit एच टी एम एल के जरिए नीचे दिए गए पावर वाइड या डिस्ट्रीब्यूट बाय ऑप्शन को हटा सकते हैं। वहाँ पर आप कोई अपना नाम दे सकते हैं या आप अपने वेबसाइट से रिलेटिव कुछ भी लिख सकते हैं। तो आप उसे कैसे करेंगे, तो आपको यहाँ पर सबसे पहले क्या करना है, edit एच टी एम एल पर क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद आपको कुछ इंटरफेस खुलेगा। तो फ्रेंड यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा और यहाँ पर एच टी एम एल का फुल कोडिंग दिया हुआ जो आपके वेबसाइट से रिलेटेड है, तो आप यहाँ से कुछ भी change कर सकते हैं अपनी वेबसाइट में। तो यहाँ पर आप अपने footer में दिए गए पावर वाइड या डिस्ट्रीब्यूट बाय को कैसे हटा सकते हैं, वहाँ नाम दे सकते हैं। अगर आपको पता है कि आपका footer कहाँ पे है तो आप डायरेक्टली फ्रेंड आपको यहाँ पर क्लिक करने के बाद, क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कंट्रोल ऐप दबाना है और साइड में आपको एक सर्च बार खुल जाएगा और आपको वहाँ पर टाइप कर देना है। जैसे कि आपको पता होना चाहिए कि आपने पावर पॉइंट में क्या दिया गया है नीचे डिस्ट्रीब्यूट बाय में, तो जैसे कि आप यहाँ पर नाम देख सकते हैं नीचे दिया गया है। तो आपको यहाँ पर कैसे सर्च करेंगे, तो जैसे इसे मैं कॉपी कर लेता हूँ और आपको अगर नहीं पता है कि कहाँ पर है आपका जो डाटा, तो फ्रेंड मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ। अगर आपको नहीं पता है कि वो किस नाम से है और आपको ढूंढने में दिक्कत आ रही है तो इसे यहाँ से आप कॉपी कर लीजिए और आप डायरेक्ट अपने फिर से उसी पेज पर आ जाएंगे और उसके बाद आपको यहाँ पर सर्च बार में उसे यहाँ पर पेस्ट कर देना है, या आप डायरेक्ट याद है तो लिख सकते हैं। उसके बाद आपको एंटर कर देना है। जब एंटर करेंगे आपको तो यहाँ पर आप थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको जहाँ पर जिस नाम को आपको सर्च किया है तो यहाँ पर आपको येलो कलर से आ जाएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पर जैसे दिखाई दे रहा है यहाँ पर आ चुका है। तो आपको अब इसे change कैसे करना है तो वो मैं आपको बता देता हूँ। ये फर्स्ट मेथड से बता रहा हूँ मैं आपको। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, जैसे कि तो आपको यहाँ पर नाम क्या देना है आपको पता होना चाहिए, आपको वही नाम देना है। तो जैसे कि एग्जाम्पल मैं आपको दिखा देता हूँ, तो मैंने यहाँ पर अपना लिए पहले से यहाँ पर तैयार कर रखा है। तो आपको इसी तरह से अगर देना चाहते हो तो आप दे सकते हैं। तो आप अपने अनुसार जो देना चाहें वो दे सकते हैं। उसके लिए आपको पहले समझना होगा यहाँ पर जो दिया गया है तो आपको इस footer मेनू के बारे में जो भी डाटा है तो यहाँ पर आपको जिस जिस ऑप्शन पर change करना है तो change करने के लिए आपको उस जगह change कर सकते हैं जहाँ पर आपको ब्लैक दिखाई दे रहा है। तो इस तरह से इन जगहों पर आपको change करना है, वही चीज़ें आपको मिल जाएंगी। तो आपको यहाँ पर देख लेना है किसकी जगह change करना है। यहाँ पर पूरा टाइटल लिखा हुआ है इसे, तो आपको जहाँ जहाँ पर change करना है उसे दे देना है यहाँ पर नाम, ठीक है। तो जैसे कि मैं यहाँ पर स्टार्ट में दे देता हूँ, यहाँ क्रिएट विथ करके और आगे इसकी जगह आपको और नाम यहाँ पर change करना है। तो यहाँ पर टेम्पलेट यार्ड, जैसे कि यहाँ पर आप देखेंगे वेबसाइट में आपको यहाँ पर रेड में टेम्पलेट यार्ड करके लिख जाएगा। तो आप यहाँ पर अपना नाम दे सकते हैं वेबसाइट का। तो आप कैसे दे सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पर आपको बताया। तो आपको फ्रेंड ऐसे ही इसे तैयार कर लेना है। उसके बाद मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आपको इतना एरिया लगभग कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आपको डायरेक्ट यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं टेम्पलेट यार्ड। तो मैं इसकी जगह इसे सिलेक्ट करेंगे, आप सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर आप पेस्ट भी कर सकते हैं या बैक बटन दबा कर भी बैक कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ दबा दिया। उसके बाद जो मैंने कॉपी किया यहाँ पर मैंने पेस्ट कर दिया, ठीक है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर पेस्ट हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर आपको डिस्ट्रीब्यूट बाय दिख रहा है। तो यहाँ पर आप जो देना चाहते हैं पहले आप इसे सिलेक्ट कर लीजिए। तो एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर जैसे कि यहाँ पर कुछ और दे रखा है तो मैं अपनी जगह इसकी जगह नाम देना चाहता हूँ। आगे जो दिया गया फ्रेंड इसे आपको कॉपी कर लेना है। तो आपको जितने जगह change करना है उस जगह से आपको यहाँ पर ले लेना डाटा, ठीक है। मैंने इसे कॉपी कर लिया इतना एरिया। उसके बाद आगे करेंगे तो उसके बाद आपको डायरेक्ट साइड में आ जाना है। यहाँ पर आने के बाद जो आपने डाटा सिलेक्ट कर रखा है या तो आप बैक बटन दबाकर उसे यहाँ पर हटा सकते हैं या डायरेक्टली आप उसे सिलेक्ट करने के बाद पेस्ट कर सकते हैं। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर पेस्ट कर दिया है और उसके बाद आपको नीचे लिखा हुआ दिख जाएगा, तो इसे भी आपको change करना है। यहाँ पर अपना कोई नाम दे सकते हैं। तो जैसे कि मैं यहाँ पर अभी नाम बाकी रह गया है, तो अभी आपको जो नाम है जिससे बाद पावर वाइड करना चाहते हैं तो इसे आप कॉपी कर लीजिए।
कॉपी करने के बाद आपको यहाँ पर इस तरह से इस नाम की जगह जो दिख रहा है आपको गुयाबी टेम्पलेट्स, तो टेम्पलेट्स किसी के नाम से है तो आप उसे अपने नाम पर कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको अपने नाम दे देना है। तो जैसे मैंने बताया आपको जो सिलेक्ट किया हुआ है उसे आप बैक करके भी हटा सकते हैं और डायरेक्ट आप पेस्ट भी कर सकते हैं। तो आपको कंट्रोल we कर देना है जो आपने डाटा लिखा है यहाँ पर, और इस तरह से मैंने यहाँ पर लिख दिया। तो आपको यहाँ पर किस किस जगह change करना है, जैसे कि मैंने दो तीन जगह change किया है, तो आप जहाँ पर ब्लैक दिखाई दे रहा है वहीं change कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक जगह यहाँ पर change किया है जो आपको दिख रहा है, दूसरी जगह यहाँ पर किया है पावर वाइड, और तीसरी जगह नाम दे दिया है जिसके द्वारा है, ठीक है। तो आप इसी तरह से यहाँ पर change कर सकते हैं। और ये आपका footer एरिया है। तो इसके बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन दिखाई दे रहा है सेव थीम। सेव थीम पर आपको क्लिक कर देना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो हम देख लेते हैं कि आप किस तरह से सेव करने के बाद यहाँ पर आपकी थीम सेव हो जाएगी। अब देख लेते हैं, आपको डायरेक्ट अपनी वेबसाइट पर चले जाना है और नीचे जैसे कि अभी आपको दिखाई दे रहा है अभी वही है, तो इससे पहले अभी नहीं आएगा क्योंकि इसके लिए आपको पहले यहाँ पर रीलोड करना पड़ेगा। तो अभी ये इस तरह से दिखा रहा है, तो हम रीलोड करेंगे तो यहाँ पर change हो जाएगा। तो रीलोड मैंने कर दिया है। रीलोड करने के बाद आपको थोड़ा नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। जब आप स्क्रॉल करेंगे नीचे की तरफ तो फ्रेंड अभी आप देख रहे हैं जैसे स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर हमने जो change किया वो आपको यहाँ पर दिख जाएगा। तो फ्रेंड आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है जो हमने नाम यहाँ पर दिया था वो अब change हो चुका है। तो यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट बाय जो नाम आ रहा था तो वो वहाँ पर change करके हमने कर दिया यहाँ पर। तो आप पावर वाइड आता है तो उसे भी यहाँ पर change कर सकते हैं। और साथ ही हमने यहाँ जो स्टार्ट में जो टाइटल दिया था वो भी आपको यहाँ पर दिख जाएगा, दोनों यहाँ पर change हो चुके हैं। तो ठीक है, आप यहाँ पर वेबसाइट का नाम दे सकते हैं और पावर वाइड में आप कोई भी नाम दे सकते हैं। तो अपने वेबसाइट से रिलेटिव आप जो change करना चाहते हैं वो आप नॉर्मली इसी तरह से कर पाएंगे। तो फ्रेंड आप मैं आपको सेकंड मेथड बता देता हूँ। उसके लिए आपको यहाँ पर अपने फिर से उसी पेज पर चले जाना है। तो आप उसे दूसरे मेथड से कैसे change कर सकते हैं, तो आपको ऊपर साइड में ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है मेनू बार, जैसे कि आपको जंप टू विजिट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। और आपको यहाँ पर क्लिक करने के बाद नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और आपको यहाँ पर पता होना चाहिए कि आपका जो footer मेनू है वो लगभग नीचे ही साइड में होता है। तो आपको सबसे लास्ट वाले ऑप्शन पर चले जाना है और उस पर आपको क्लिक कर देना है जिस नाम से भी हो, ठीक है। तो आपको उस पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करते ही आपको डायरेक्ट वहीं पे आ जाएंगे। तो अभी जो नाम हमने यहाँ पर change किया जैसे कि आपको दिखाई दे रहे हैं, तो ये चीज़ें आपको ऑटोमेटिकली यहाँ पर देखने लगी जो अभी हमने change की है। तो फ्रेंड आपको जहाँ जहाँ पर यहाँ पर change करना है, जैसे मैंने अभी आपको करके दिखाया, तो आप इसी तरह से अपना नाम वगैरह जहाँ पर देना चाहते हैं वो लिख सकते हैं। आपको यहाँ पावर वाइड की जगह कुछ change करना है तो वो भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो वेबसाइट का नाम दे दिया मैंने, पावर वाइड भी यहाँ दे दिया, उसके बाद आप जो नाम देंगे वो दे सकते हैं। तो फ्रेंड आप कुछ इसी तरह से ही यहाँ पर इसे change कर सकते हैं। सेकेंड मेथड ये हुआ। और थर्ड मेथड आपको बता देता हूँ, उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको फिर से थीम पर क्लिक करना है। जब आप थीम पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक फर्स्ट ऑप्शन जो कस्टमाइज़ का मैंने आपको बताया, दो ऑप्शन है यहाँ पर, तो आपको कस्टमाइज़ के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऊपर ऑप्शन मांगेगा, आपको इस पर लीव कर देना है। तो यहाँ पर आपको इस पर करने के बाद आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ इस तरह से इंटरफेस खुलने लगेगा, तो आपको दिख जाएगा।
यहाँ पर आपको जैसे कि दिखाई दे रहा है, यहाँ पर साइड में थीम वगैरह, तो आपको डायरेक्ट एडवांस के ऑप्शन पर चले जाना है। तो फ्रेंड आपको यहाँ पर एक नीचे की तरफ दिखाई दे रहा है ऐड सी एस एस का ऑप्शन, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक कोड डालना है। तो आप वो कोड क्या डालेंगे, तो जैसे कि मैं यहाँ पर जो कोड मैंने तैयार कर रखा है तो वो आपको मैं पेस्ट करके देता हूँ यहाँ पर। आप चाहें तो यहाँ से देखकर भी आप अपने टाइप कर सकते हैं, या आपको ये कोड मेरी वेबसाइट पर भी मिल जाएगा, आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। तो आपको इसी तरह से ये वाला कोड डाल देना है। इस कोड को डालने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर एक बार एंटर दबाना है। एंटर दबाएंगे क्यों, क्योंकि यहाँ पर अप्लाई का ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो आप जब तक एंटर नहीं दबाएंगे एक बार, तब तक अप्लाई का ऑप्शन नहीं मिलेगा। जब आप इसे एंटर कर देंगे एक बार, तो यहाँ पर अप्लाई टू ब्लॉग का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पर इसे अप्लाई जब कर देंगे, आपको अप्लाई पर क्लिक कर देना है। जब आप अप्लाई पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे थीम अप्लाइड हो गया है, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पर उसे remove कर सकते हैं जो आपने यहाँ पर दिया है टाइटल, ठीक है। तो आप चाहते हैं कि वो बिल्कुल ना दिखाए, तो इस तरह से आप उसे यहाँ से बिल्कुल remove कर सकते हैं और नीचे की तरफ आपको नहीं दिखाएगा। तो फ्रेंड आप इन तीन मेथड से ही अपने वेबसाइट के नीचे दिए गए पावर बाय या डिस्ट्रीब्यूट बाय ऑप्शन को नीचे से remove भी कर सकते हैं, जैसे ये कोड मैंने बताया। और आप कैसे change कर सकते हैं उसे एच टी एम एल के जरिए या कस्टमाइज करके, कस्टमाइज करके जैसे मैंने एड सी सी एस में बताया आप कर सकते हैं। अगर आपको ऑप्शन नहीं मिलता है तो आप कैसे विजिट के जरिए डायरेक्ट उस ऑप्शन पर जा सकते हैं। तो इसी तरह से कुछ आप change कर पाएंगे। अगर फ्रेंड ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को Subscribe करें। अगर कोई दिक्कत आती है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू.